ऑडियो टू जीवंत विभूतियों से भाव भरी अपेक्षाएँ। लेखक वेद मूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। दिशा जो बदली तो गजब हो गया। मित्रों, क्या वजह है इसकी? हम में और तुलसीदास जी में क्या अंतर है? एक अंतर है, नाक, आँख, कान, दांत और हाथ पाँव सब बराबर हैं, पर एक चीज़ जो उनके अंदर थी वह हमारे अंदर नहीं है। वह चीज़ है जिसे मैं ज़िंदगी कहता हूँ, जिसको मैं प्रतिभा कहता हूँ, जिसको मैं विभूति कहता हूँ, जिसको मैं लगन कहता हूँ, तन्मयता कहता हूँ, जीवट कहता हूँ। वह जीवट मित्रों जहाँ कहीं भी होगा तो वह बड़ा शानदार काम कर रहा होगा और गलत दिशा पकड़ने पर गलत काम भी कर रहा होगा। अंगुलीमाल पहले नंबर का डाकू था। उसने यह कसम खाई थी कि फोकट में किसी का पैसा नहीं लूँगा। उंगलियाँ काट काट कर उसकी माला बनाकर वह देवी को रोज चढ़ाया करता था। अगर कोई कहता कि अरे भाई, पैसे ले ले, पर उंगली क्यों काटता है हमारी? वह कहता, वाह, फोकट में दान में नहीं लेता हूँ। पहले तेरी उंगली काटूँगा तो मेरी मेहनत हो जाएगी, फिर उस मेहनत का पैसा ले लूँगा। ऐसे मुफ़्त में कैसे ले लूँगा किसी का पैसा? इस तरह वह रोज एक साथ उंगलियाँ काट काट कर उसकी माला देवी को पहनाया करता था। कौन? खूंखार अंगुलीमाल डाकू। लेकिन जब उसने पलटा खाया तो कैसा ज़बरदस्त पलटा खाया, आपको मालूम है ना? अंगुलीमाल जब तक डाकू था तो पहले नंबर का, और जब संत हो गया तो उसने हिंदुस्तान से आगे जाकर के सारे के सारे विदेशों में, मिडिल ईस्ट में वो काम किए कि बस तहलका मचा दिया। वह जहाँ कहीं भी गया अपने प्रभाव से दुनिया को बदलता हुआ चला गया। मित्रों, क्षमताएँ जिनके अंदर हैं, प्रतिभाएँ जिनके अंदर हैं, वह कहीं से कहीं जा पहुँचता है। आम्रपाली जब तक वेश्या रही तो पहले नंबर की रही। राजकुमार राजाओं से लेकर सेठ साहूकार तक उसकी एक निगाह के लिए, उसकी एक चितवन और एक इशारे के लिए ढेरों रुपया खर्च कर डालते थे और उसके गुलाम हो जाया करते थे। लेकिन जब आम्रपाली अपनी करोड़ों की संपत्ति को लेकर भगवान बुद्ध की ओर चली गई तो न जाने क्या से क्या हो गई और सम्राट अशोक जो था, ऐसा खूनी था कि उसने खानदान के खानदान समाप्त कर दिए थे।
सभी शाही खानदानों को एक ओर से उसने मरवा डाला था। मुसलमानों ने एकाध को मारा था, लेकिन उसने तो किसी को ज़िंदा ही नहीं छोड़ा। ऐसा खूनी था अशोक। उसने चंगेज खां, नादिर शाह और औरंगज़ेब सबको एक किनारे रख दिया था। जहाँ कहीं भी हमले किए, वहाँ खून की नदियाँ ही बहाता चला गया। लेकिन मित्रों, जब उसने पलटा खाया और जब अपने आप में परिवर्तन कर डाला तो फिर वह कौन हो गया? सम्राट अशोक हो गया, जिसने बौद्ध संघ और बौद्ध धर्म का सारे का सारा संचालन किया। आज जो हमारे झंडे के ऊपर और हमारे सिक्कों नोटों के ऊपर तीन शेर वाला निशान बना हुआ है, वह सम्राट अशोक की निशानी है। और जो हमारे राष्ट्रीय ध्वज पर 24 धुरी वाला और 24 पंखुड़ी वाला चक्र लगा हुआ है, यह क्या है? यह सम्राट अशोक के द्वारा पारित किया और प्रतिपादित किया हुआ धर्म चक्र प्रवर्तन है, जिसको हमने राष्ट्रीय झंडे के ऊपर स्थान दिया हुआ है। ये किसकी हिम्मत, किसकी दिलेरी थी, किसकी बहादुरी थी? उसकी थी जो डाकू था और खूंखार था। जीवंत बनाम मुर्दे। मित्रों, भगवान जहाँ कहीं भी अपना अंश देता है, विभूति देता है, उसके अंदर चमक होती है, लगन होती है, उसके अंदर तड़प होती है। और मुर्दे मुर्दे हमारे और आपके जैसे होते हैं, सांस लिया करते हैं। भगवान की जब पूजा करते हैं तो भी ऐसे ऐसे सिर हिलाते रहते हैं और सांस लेते रहते हैं। सेवा करने जाते हैं तो वहाँ भी निठल्ले की तरह पड़े रहते हैं। सत्संग करने, शिविर करने आते हैं तो यहाँ भी मौसी जी, मौसा जी की याद सताती है। मित्रों, ये क्या होता है? ये मैं किसकी कहानियाँ सुना रहा हूँ? मुर्दे की, ज़िंदा आदमियों की भी कह रहा हूँ। आपके जिम्मे मैं एक काम सुपुर्द कर रहा हूँ कि जहाँ भी आपको ज़िंदा आदमी मालूम पड़े, ज़िंदा दिल आदमी मालूम पड़े, आप उनके पास जाना। आप उनको मेरा संदेश लेकर के जाना और खुशामद करने के लिए जाना और यह कहना कि भगवान ने जो विशेषताएँ आपके अंदर दी हैं, आपके अंदर जो प्रतिभा है, जो क्षमता है और जो आपके अंदर विशेषता है, उसके लिए भगवान ने निमंत्रण दिया है, समय ने निमंत्रण दिया है, युग ने निमंत्रण दिया है। मनुष्य जाति के गिरते हुए भविष्य ने और यह कहा है कि पेट भरने के लिए आपको ज़िंदा रहना काफ़ी नहीं है। पेट तो मक्खी मच्छर भी भर लेते हैं, कीड़े मकोड़े और कुत्ते भी भर लेते हैं। किसी ने जलेबी खा ली तो क्या और मक्का की रोटी खा ली तो क्या? खाने के लिए आदमी को पैदा नहीं किया गया है। औलाद पैदा करने के लिए आदमी को पैदा नहीं किया गया है।
खाने के लिए और औलाद पैदा करने के लिए सुअर को पैदा किया गया है, जो एक एक साल में बारह बारह बच्चे पैदा कर देता है। गंदी संदी चीज़ें खाकर के भी हट्टा कट्टा होकर मोटा पड़ा रहता है। पेट भर गया, बस खर्राटे भरता रहता है। पेट भरने के लिए इंसान को पैदा नहीं किया गया है। हमारे संदेश वाहक बने। मित्रों, इंसान बड़े कामों के लिए पैदा किया गया है। इंसान की ज़िंदगी कई लाख योनियों में घूमने के बाद आती है, एकाएक कहाँ आ पाती है। इसलिए मित्रों, वहाँ हमारा संदेश लेकर जाना, युग की पुकार लेकर के जाना, वक्त की पुकार लेकर के जाना और यह कहना कि आपको समय ने पुकारा है, युग ने पुकारा है, राष्ट्र ने पुकारा है, गुरुजी ने पुकारा है। अगर आप उनकी पुकार सुन सकते हो, अगर आपके कान हैं, अगर आपके अंदर दिल है। अगर आपके पास कान नहीं है, दिल नहीं है, तो हम क्या कह सकते हैं? फिर कौन आदमी सुनेगा? रामायण की कथा हम सुन लेते हैं और जैसे ही आते हैं पल्ला झाड़ करके आ जाते हैं। भागवत की कथा हम सुन करके आते हैं, व्याख्यान हम सुन करके आते हैं और जैसे ही आते हैं पल्ला झाड़ करके आते हैं। चिकने घड़े के तरीके से हमारे आपके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। मित्रों, आप वहाँ जाना और लोगों से यह कहना कि अगर कहीं आपके अंदर ज़िंदा दिली हो तो आपको समय की पुकार सुननी चाहिए और युग की पुकार सुननी चाहिए। समय की मांग को पूरा करना चाहिए और युग की मांग को पूरा करना चाहिए और महाकाल ने, भगवान ने जहाँ आपको बुलाया है वहाँ आपको चलना चाहिए। हनुमान जी भगवान की पुकार सुनकर चले गए थे, रीछ और बंदर चले गए थे, गिलहरी चली गई थी। आपके लिए क्या यह संभव नहीं है? क्या आप इस लोभ और मोह से अपने वासना और तृष्णा के बंधनों को काटते हुए अंगद के तरीके से चलने के लिए तैयार हैं? मित्रों, मैं आपको अंगद के तरीके से संदेशवाहक बना करके भेजता हूँ। मेरे गुरु ने मुझे संदेशवाहक बनाकर भेजा। हिंदुस्तान से बाहर कई बार अंगद की तरह से मैं केवल संदेशवाहक के रूप में गया हूँ। मैंने कोई व्याख्यान नहीं दिए और न संगठन किए। सारे के सारे देशों में, विदेशों में और न जाने कहाँ से कहाँ गया, लेकिन अपने गुरु का संदेश लेकर के गया। मैंने लोगों से कहा, देखो, अपने को बदल दो। समय बदल रहा है, परिस्थितियाँ बदल रही हैं। धन किसी के पास रहने वाला नहीं है। अगले दिनों में, थोड़े दिनों में आप देखना कि धन किस तरीके से गायब हो जाता है। राजाओं के राज किस तरीके से चले गए, यह हमने और आपने देख लिया।
आपने देखा कि थोड़े दिनों पहले जो लोग राजा कहलाते थे, सोने चांदी की तलवारें लेकर हाथी पर चला करते थे, आज वे किस तरीके से अपनी दोनों वक्त की रोटी की जुगाड़ कर रहे हैं। साथियों, जहाँ कहीं भी जाएँगे, वहाँ आप लोगों से कहना कि समय बहुत ज़बरदस्त है। समय सबसे बड़ा है, धन बड़ा नहीं है। जहाँ कहीं भी विभूतियाँ आपको दिखाई पड़ती हों, वहाँ आप हमारे संदेश वाहक के रूप में जाना, जैसे कि हमारे गुरुजी ने सारी दुनिया के ज़बरदस्त आदमियों के पास और भावनाशील आदमियों के पास हमको संदेश दे करके भेजा। मित्रों, आपको समय से पहले बदल जाना चाहिए, नहीं तो आपको पश्चाताप ज़्यादा करना पड़ेगा। जब कोई डाकू चीज़ें छीन ले जाता है तो आदमी को ज़्यादा अफसोस होता है। लेकिन अगर अपने हाथों से किसी भिखारी को दे देता है, स्कूल की इमारत बनने के लिए दे देता है तो उसको संतोष होता है। पैसा तो चला गया ना, चाहे वह डाकू ले गया हो तो भी, और चाहे स्कूल बनाने के लिए दे दिया तो भी। लेकिन अपने हाथ से देने पर संतोष रहता है। अतः आपको लोगों से यह कहने के लिए जाना है कि अब युग बदल रहा है, समय बदल रहा है, युग की धाराएँ बदल रही हैं, धन के बारे में मूल्यांकन बदल रहा है। धन लोगों के पास रहने वाला नहीं है, धन बहुत तेज़ी से चला जाने वाला है। आप देख नहीं रहे हैं क्या? गवर्नमेंट क्या क्या कर रही है? मृत्यु टैक्स लगा रही है, संपत्ति टैक्स लगा रही है और दूसरे टैक्स लगा रही है। अब अगले दिनों जो गवर्नमेंट आने वाली है, अगले दिनों जो समय आने वाला है, उसमें रशिया वाला कानून लागू हो जाएगा, चाइना वाला कानून लागू हो जाएगा। हमको और आपको बस हाथ पाँव से मेहनत करनी पड़ेगी, परिश्रम करना पड़ेगा और उस मेहनत के बदले में जो खुराक हमको मिलनी चाहिए, जो रोटी मिलनी चाहिए, वह मिल जाएगी। खुराक की सारी की सारी चीज़ें मिल जाएँगी। वक्त रहते बदलें। साथियों, लोगों से कहना कि आपको भगवान ने जो विभूतियाँ दी हैं, क्षमताएँ दी हैं, उसका स्वभाव आप उठा सकते हैं, लाभ उठा सकते हैं, जीवात्मा को शांति दे सकते हैं। जीवात्मा की शांति के लिए, पुण्य के लिए अपने आप को तैयार कर लेना चाहिए, ताकि आपका अंतःकरण शांति में रहे और समाज को भी आपके बदले का अनुदान मिले और हमारा सिर भी गर्व से ऊँचा उठ जाए। समय से पहले हम अंगद के तरीके से इसीलिए आपके पास आए हैं ताकि यह बता सकें कि आपको वक्त रहते बदल जाना चाहिए और लाभ उठा लेना चाहिए।
इसलिए मित्रों, जहाँ कहीं भी क्षमताएँ दिखाई पड़े, प्रतिभाएँ दिखाई पड़े, वहाँ आप हमारे संदेश वाहक के रूप में जाना और खास तौर से उनसे प्रार्थना करना, अनुरोध करना। पूर्व में मैंने विभूतिवानों को संबोधित किया था और उनका आवाहन किया था कि आपकी ज़रूरत है। भगवान ने आपको विशेषताएँ दी हैं, उसकी उसे ज़रूरत है। लड़ाई युद्ध का जब वक्त आता है तो नौजवानों की भर्ती कंपलसरी कर दी जाती है और जो लोग बुढ़े होते हैं, उनको छोड़ दिया जाता है। कंपलसरी लड़ाई में सभी नौजवानों को, चौड़े सीने वालों को पकड़ लिया जाता है और फौज में भर्ती कर लिया जाता है। कब? जब देश पर दुश्मन का हमला होता है। मित्रों, जो नौजवान हैं, प्रतिभावान हैं, विभूतिवान हैं, उनसे मेरा संदेश कहना। लेकिन जो व्यक्ति मानसिक दृष्टि से बुढ़े हो गए हैं, वे जवान हो तो क्या? सफ़ेद बाल वाले बुढ़े हो तो क्या? हमको उनकी ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि वे मौत के शिकार हैं। वे इसी के लिए हैं कि जब मौत को चारे की ज़रूरत पड़े तो वे उसकी खुराक का काम करें। युग निर्माण योजना एक दृष्टि में। हमारे लक्ष्य एवं उद्देश्य। मनुष्य में देवत्व का उदय, धरती पर स्वर्ग का अवतरण। स्वस्थ शरीर, स्वच्छ मन, सभ्य समाज। आत्मवत सर्वभूतेषु वसुधैव कुटुंबकम। एक राष्ट्र, एक भाषा, एक धर्म, एक शासन। जनमानस का भावनात्मक परिष्कार। हमारे आधार, व्यक्ति निर्माण, परिवार निर्माण, समाज निर्माण। नैतिक क्रांति, बौद्धिक क्रांति, सामाजिक क्रांति। धर्म तंत्र से लोक शिक्षण, विचार क्रांति। हमारा उद्घोष, हम बदलेंगे, युग बदलेगा, हम सुधरेंगे, युग सुधरेगा। हमारा प्रतीक, लाल मशाल ज्ञान यज्ञ, आलोक वितरण का सामूहिक सशक्त प्रयास। हमारा संविधान, युग निर्माण सत संकल्प। हमारी ध्रुव मान्यताएँ, मनुष्य अपने भाग्य का निर्माता आप है। जो जैसा सोचता और करता है, वह वैसा ही बन जाता है। आत्मनिर्माण के दो सूत्र, उत्कृष्ट चिंतन, आदर्श कर्तृत्व। जीवन निर्माण के चार स्तंभ, साधना, स्वाध्याय, संयम, सेवा। आध्यात्मिक जीवन के तीन आधार, उपासना, साधना, आराधना। प्रगतिशील जीवन के चार चरण, समझदारी, ईमानदारी, ज़िम्मेदारी, बहादुरी। संयमशीलता के चार स्तंभ, इंद्रिय संयम, अर्थ संयम, समय संयम, विचार संयम।
आत्मिक प्रगति के चार चरण, आत्मचिंतन, आत्मसमीक्षा, आत्मसुधार, आत्मनिर्माण, आत्मविकास। परिवार निर्माण के पंचशील, श्रमशीलता, सुव्यवस्था, शालीनता, शिष्टता, सहकारिता, मितव्ययिता। तीन शरीर, स्थूल, सूक्ष्म, कारण। तीन साधना, ज्ञान योग, कर्म योग, भक्ति योग। मानवीय सत्ता के तीन पक्ष, भावना, विचारणा, क्रिया प्रक्रिया। उक्त तीनों के परिष्कार के तीन साधन, श्रद्धा, प्रज्ञा, निष्ठा। तीन को सुधारें, गुण, कर्म, स्वभाव। तीन को संवारें, चिंतन, चरित्र, व्यवहार। तीन को त्यागें, लोभ, मोह, अहंकार, वासना, तृष्णा, अहंता, पुत्रैषणा, वित्तैषणा, लोकैषणा। तीन को धारण करें, ओजस, तेजस, वर्चस। तीन सम्माननीय, संत, सुधारक, शहीद। जागृत आत्माओं का दायित्व, युग धर्म का निर्वाह, वयम राष्ट्रे जागृयाम पुरोहितः। हमारी उद्घोषणा 21वीं सदी, उज्जवल भविष्य।